जब हम अपना घर छोड़ कर, अपना शहर छोड़ कर एक नए शहर नौगरी करने ले जाते हैं, तो कितने सारे सवाल होते हैं हमारे दिमाग में, वहाँ पर रहने का कैसे होगा, वहाँ पर खाने का जुगार कैसे होगा, वहाँ का मौसम कैसा होगा, वहाँ की भार्षा क्या ह वहाँ पर मुझे अगर एक जगे से दूसरी जगे जाना है तो मैं कैसे जाओंगा, कौन सी बस पकड़ूंगा, कौन सी ट्रेन पकड़ूंगा, इतने सारे हजजारों सवाल हमारे दिमाग में होते हैं, उन सवालों को लेकर हमें एक नए शहर आते हैं, और टाइम के साथ हमें उनका आंसर मिलता है, लेकिन जब आप अपना देश छोड़कर, जिसमें आप बचपन से रहे हो, वो देश छोड़कर आप एक नए देश में जाते हो, जहाँ पर सब कुछ अलग है, तो इन सवालों का जो काउंट है ना, यह जो सवाल हैं, दस गुना और बढ़ जाते हैं तो ऐसा ही मेरे साथ हुआ था जब मैं आज से ढाई साल पहले सुईडन आया था, तो बहुत सारे सवाल थे मेरे दिमाग में, तो मुझे लगा उन टॉपिक्स पे, उन सवालों पे एक वीडियो बनाता हूं, जिससे कि अगर आप किसी दूसरे शहर मूव हो रहे हो, किसी द मैं मूव वा था सुईडन, तो अगर आप सुईडन नहीं भी मूव हो रहे हो, आप मान लीजी, आप नेदरलेंड मूव हो रहे हो, आप फिनलेंड मूव हो रहे हो, आप स्पेन मूव हो रहे हो, आप किसी और कंट्री मूव हो रहे हो, तो मोसली जो पूरा यूरोप है, व हमारे दिमाग में आता है वो ही आता है कि यार वहाँ पर रहने का जुगाड कैसे होगा स्वीडन में अगर आप मूव हो रहे हैं जैसे हम मालू मूव है तो यहाँ पर क्यूइंग सिस्टम होता है तो हमने क्या किया था कि जब इंडिया में ही हम थे हमने Q में रजिस्टर कर लिया था, यहां की जो एक वेबसाइट है, वो ग्लैट्स, उसमें हमने रजिस्टर कर लिया था, तो जिससे आप Q में आ जाएं, जब आप Q में आ जाते हैं, आपकी रैंकिंग अच्छी हो जाती है, तो आपको फिर अच्छे लोकेशन में थोड़े सस्ते घर आपको देखने को मलते हैं, जिसमें से आप चूज कर सकते हैं, आप उसमें रह सकते हैं, लेकिन माल लिजे, आपको ओफर मिला यहां आने का, आप एक मेहने के अंदर मूव हो रहे हैं, तो एक मेहने में आपकी जो Q में रैंक है, वो बहुत अची तो होगी नहीं, तो आप रजिस्टर कर लिजी और साथ ही साथ आप सेकंड हैंड कांट्रेट के घर देखना स्टार्ट कर दीजे, अब आप सोच रहूंगे इस सेकंड हैंड कांट्रेक्ट क्या होता है, तो इसका मैंने पहले एक वीडियो बनाय हुआ है, उसका लिं हो, सोने के लिए बेड मिल जाएं, कीचन में थोड़े बरतन हो, जिसमें आप खाना बना सकें, दूसरा काम जो आपको यहां के सबसे पहले करना है, वो है कि टेक्स ओफिस जाना है, स्वीडन में उसे बोलते हैं, स्कैट आफिस तो क्यूंकि आप टेक्स ओफिस जाते हैं, तो यह जो नमबर है यह आपकी पहचान है, तो यह बहुत ज़रूरी है, तो जितना जल्दी आपके पास आ जाएगा, उतने ही जल्दी आप बाकी चीज़े कर सकते हैं, इस परसनल नमबर के थ्रू ही आप अपना बैंक अकाउंट भी खुल सकते हैं, जिसमें आपकी फिर स पासनल एक्सपिरियंस बताता हूं, मैंने मुझे नहीं पता था इसके बारे में, तो एक दिन हमारे घर में पानी आना बंद हो गया, और यहाँ पर पानी आप स्रोर करके तो रखते नहीं है, क्योंकि सारी चीज़े गरम ठंदा पानी उसी में आ रहा है, टैप में आ रहा ह जिम के वाश्रूम से मैंने पानी की बहुत लें भरी और फिर हम मैं पीने का पानी लेकिया है, तो यह इसलिए होगा, क्योंकि मैंने इस वेबसाइट में रेजिस्टर नहीं किया था, जहां पर वो आपको पहले से नोटिकेशन भेज देते हैं, मेल भेज देते हैं, कि इस इस दिन मैंटेनेस चलेगी और इतने देर के लिए पानी नहीं आएगा, तो इस वेबसाइट में जो विया कंट्री में मूव हो रहे हैं, तो इस वेबसाइट के बारे में पता करिए कि क्या वेबसाइट है और उसमें रजिस्टर कर लीजिए, फोर्स चीज जो आपको करन परस्मेल नंबर से आप यहां की हेल्थियर की वेजिस्ट में लॉग इन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपको कौन सा वाट सेंट्रालन असाइन हुआ है, अगर वापको आपको लग रहा है कि वह उतना अच्छा नहीं है, उसकी रेटिंग उतनी अच्छी नहीं है, फिफ्थ चीज़, पांचवी चीज़ जो मुझे लगता है, मुझे बहुत पहले कर लेनी चाहिए थी, यहां आते ही कर लेनी चाहिए थी, वो है यहां की जो सिटी बाइक्स हैं, उनका सब्सक्रिप्शन ले लेना चाहिए था, क्योंकि क्या होता है, जब मैं यहां मूव हैं, जो हर जगे के स्टॉप्स हैं, तो उनका साल का सुब्सक्रिप्शन ले बाइक्स कर लेक्स्बाइक्स ले इसकता था। और मैंने वह इसलिए नहीं लिया, क्योंकि थोड़ा सा ने शचेहर में चाहों तो आपको क्या करना है, क्या निकरना है, तो थोड़ा सा न अंदर धुग धुग रहती है, कि यार कुछ गलत ना कर दूँ, या फिर थोड़ा सा समझ रहती, मीरी बात मैंने बाइक सुब्सक्रिप्शन कुछ नहीं लिया, फिर बाद मैंने अपनी बाइक खरीदी, उसके बाद मैंने सबस्क्रिप्शन लिया अब आप सोचूँगे कि जब मैंने अपनी बाइक ले ली उसके बाइक ले लिया क्योंकि यहाँ पर क्या है कि बहुत जगे बाइक चोरी भी होती है तो अगर आप मान लीजीए जो हमने पहले बाद की घर देखने की अगर आप ऐसी जगे जा रहे हैं घर देखने जहां पर आपको पता नहीं है आपकी bike safe है नहीं है तो आप वो जो public जो subscription वाली bike है वो use कर सकते हैं तो कभी भी मेरे पास सब्स्रिप्शन भी है अपनी बाइक भी है लेकिन कभी भी मैं ऐसी जगह जाता हूँ जहाँ पर मुझे पता है कि यार मुझे पार्किंग का शुर नहीं है कि बाइक सेफ रहेगी या नहीं रहेगी वहाँ पर मैं पब्लिक जो बाइक है जो जो बहुत ही जरूरी है वो है garbage segregation जब हम यहाँ आए हमें पता तो था कि यहाँ पर garbage segregation होता है तुम सारा कूड़ा एक जगे नहीं डाल सकती है तो बहुत टाइम तक मुझे बाहर dust में दिख रहे हैं मुझे पता है कि यहाँ कूड़ा डालना है जिसमें food waste रखें या फिर क्या है system मतलब अगर आप कागज फेक रहे हो तो कागज क्या polythine के अंदर डालोगे या कागज अलग से फेक होगे या फिर कैसे करोगे चीजे तो बहुत सारा confusion था तो शुरू के तीन-चार दिन तो हमने जो food waste है वो फेका ही नहीं घर के अंदर रखा फिर उसके बाद मैंने पास में कोई मुझे मिला बाहर बिल्डे के बाहर तो मैंने उससे पूछा तो उसने मुझे बताया कि जो आपकी building है उसी के कहीं common area में बहुत सारे ऐसे ब्राउन पेपर के envelope रखे होंगे वो food waste के envelope है उसमें आपको food, आप जूस common room में जाईए एक गठा वो ब्राउन पेपर पेपर बैक का envelope का लेकि अपने घर में आ जाईए dustbin में उसमें food waste डाली है और फिर नीचे garbage room में आपका food waste का अलग से dustbin होगा उसमें उसे डाल दी है तो ऐसे ही paper waste होता है paper waste में जैसे cardboard है या फिर जो आपके amazon delivery का रहा है या फिर milk cartons है yogurt के cartons है तो वो जो carton waste है ना वो paper waste में जाएगा और जो अलग paper है जैसे newspaper है आपकी diaries है वो सारे एक दूसरे newspaper वाले waste में जाएगी तो paper में भी दो categories है फिर glass है glass colored glass और transparent glass उसकी अलग है metal की अलग है batteries अलग में जाएगी और तो ये सारी categories रहती है उसके बाद भी जैसे कुछ चीजह हो जाती है जैसे diapers है बच्चे के या फिर आपके sanitary pads है तो वो general waste में जाते हैं जैसे जो food waste है वो तो आपने brown उसमें डाला रहा है अब जो paper waste है जो cartons है वो आपको polythine में नहीं डालने है वो सीधे डबबे ही उधर डालने है तो उसको आपको किसी चीज में wrap नहीं करना है paper waste है plastic waste है metal है काच है उसको आपको किसी polythine में wrap नहीं करना है ऐसे ही जो rest of all है जो diapers है वो आपको खुले नहीं डालने है वो हमेशा आपको एक polythine में wrap करके rest of all वाले dustbin में डालने है जो साथ भी चीज है वो यह है कि यहां पर जो cans आप लाएंगे चाहे आपके cold drink के cans हो या फिर soda के cans हो sparkling water यहां बोलते हैं यहां soda नहीं बोलते हैं तो शुरू शुरू मैं मैं soda बोल रहा था तो लोग बड़े confused सो हो जा रहे थे तो sparkling water के जो bottles आती है या फिर आप beer पी रहे ह तो plus one उसमें लिखा होगा क्योंकि आप 11 पे करोगे लेकिन जब आप उसको recycle करोगे तो वह एक crown आपको वापस आ जाएगा तो जो यह वेंडिंग मशीन सो जहां पर आप recycle करते हो तो कोई भी जो superstore है जहां पर आपका grocery store है उनके बाहर या अंदर machine लगी होगी आप किसी से भी पूछ लीजे आप वहां पर जाईए यह सब क्याने के करके डालिए वह scan करेगा लास में आपको एक रसीद मिल जाएगी वह रसीद सिर्फ उसी superstore में आप यूज कर सकते हैं ऐसा नहीं कि आपने यहां से रसीद लिए फिर किसी दूसरे superstore में गए वहां काम करेगा तो वह जो रसीद है अंदर जाईए सामान करेगे और उस रसीद को दिखाईए तो उतने ही पैसे आपके माइनस हो जाएंगे एर्थ चीज आठवी चीज जो मैं बोलूँगा कि facebook group join कर लिए जैसे हम मालमो में है तो यहां पर एक है इंडियन से इन मालमो का एक ग्रूप है फि उसे भी आपको हेल्थ मिल जाएगी कि यार कैसे क्या चीज होती है जो नाइंथ चीज है वो है second hand item जैसे इंडिया में क्यों होता है न second hand item कोई नहीं खरीदता सब first hand खरीदते हैं बाजार जाके खरीदते हैं Amazon से खरीदते हैं mall में जाके खरीदते हैं लेकिन यहां यहां हर कोई second hand item खरीदता है और facebook marketplace उसके लिए बहुत ही popular जगे है यहां पर क्या है कि आप कोई भी चीज अगर खरीद रहें तो आप पहले facebook marketplace में देखिए अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ यह मुझे सही दाम में मिल रहा है condition इसकी सही है फिर आप उसको बेज जख ले सकते ह पर हर कोई यूज करता है और जो second hand items हैं उनकी condition बहुत ही अच्छी रहती है कुछ ग्रूप facebook में ऐसे भी होते हैं जो लोग अपना सामान free में देते हैं तो जैसे freer stuff मालमों का एक group है हमारे मां तो वहां पर जैसे कोई शहर चोड़के जा रहा है और उसके पास वह सामान र तो जैसे काशु थोड़ी बड़ी हुई तो उसके सारे कपड़े सारे खिलोने सब सारे जो छोटे डाइबर से वह सब हमने एक उसमें लिस्क करें तो कोई जिसको चाहिए होंगे वह आया पूरा बैग उसने उठाय हो लेगा तो यह भी चीज़ें आप चेक कर सकते हो जिस इस एरिया को बोलते हैं स्कोने तो स्कोने ट्राफिकन यहां का जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको बोलते हैं स्कोने ट्राफिकन तो उसका जो टिकेट आप लेते हैं वह आप लेंड कर सकते हैं अगर आप वैसे हमेशा बाइक से जाते हैं लेकिन एक दिन आप सोचते ह यूज़ करें और आपको पता है कि आपके रोज पब्ली ट्रांसपोर्ड यूज़ करता है तो उसे आप पूर सकते हैं यारवी एक गंटे के लिए मुझे टिकेट रहे देगा क्या ग्यारवी चीज लेवन्थ चीज जो है वो है ग्रॉसरी तो जैसे इंडिया में क्या है ना कौनसा ग्रॉसरी स्टोर सबसे ससता है उसमें मैंने काफी मेनत की थी एकि दिन मैं چारी लेकार आलू, दूर, लेकाया थी, पयाज लेकाया थी, यह सारी चीज़ लेकाया थी और फो मनें किया क्पेर कहा था कौनसा सुस्टा है तो यह आप देख लीए कि dünya में कौन-कौन सस्ता है या महेंगा है बाहरवी चीज अगर आप इंडिया से आ रहे हैं तो आप इंडियन खाने को मिस करेंगे और इंडियन मसालों को मिस करेंगे तो आप ये चेक कर लिजे कि आपके आसपास एशियन शॉप कौन सी है उसमें आपको इंडियन मसाले मिल जाएंगे तो वहा ड्रीविश. दिए है की आप वहां चला सकते हैं, नहीं चला सकते हैं, कितने टाइम तक सला सकते हैं या फिर आप ट्रा फोर्टीन चीज चौदवी चीज जो है वो यह है कि जैसे स्वीडन में एक एप है जिससे आप सब कुछ बुक कर सकते हैं तो जब मैं शुरू में यहां पर आया था तो यहां पर क्या है कि हेर कट के लिए भी आपको अपटमेंट लेना पड़ता है तो आप उस वेबसाइट से हेर कट मसाज अपटमेंट बुक कर सकते हैं फिफ्टीन चीज पंद्रवी चीज जो मैं रिकमेंट करूंगा वो यह करूंगा कि हमेशा जो फोन में रियल फील टेमपरिचर देखिए हमारी आदत क्या होती है हमारी आदत होती है अरे आज तो बाहर धूप आ रही है मौस कि टेमपरिचर जीरो होगा तो आपको लगएगा या फिर फिर फाइव अपको लगएगा चलो ठीक इतनी थंडी है लेकिन उस दिन हवा बहुत थंडी होगी जिससे वह तैमपरिचर माइनस फाइव होग रियल फील देखिए एक्टॉल टेमपरिचर मत देखिए और रियल फील टेमपरिचर के अकॉर्डिंग ही ट्रेस अप होई है तो यह थी पंदरा ऐसी चीजें जो मेरे खाल से आपको अगर पहले से पता हैं एक कंट्री में मूव होने से आपकी काफी ज्यादा हैल्प हो जाएगी आपके लिए काफी कंवीनेंट हो जाएंगी कुछ चीजें इतना ही था इस वीडियो में I hope you liked the video जोल दी मिलते हैं दूसरे वीडियो में तिल दें बाई-बाई खाल लगे अपना